नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत ही स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज का ये वीडियो बेहद ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास होने जा रहा है, क्योंकि मैं आज आपको patna university में हुए चेंजेज या पूरे बिहार की यूनिवर्सिटी में, पूरे बिहार की यूनिवर्सिटी में क्या चेंज हुआ है इस पे बात करने जा रहा हूँ। अब आप graduation कैसे करेंगे, पहले graduation कैसे होता था, अब आप graduation कैसे करेंगे, इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा हम लोगों पर, इसका प्रॉफिट क्या है, इसका लॉस क्या है, सारी चीज़ों को अच्छे से बात करेंगे। हम लोग का मेन टॉपिक रहेगा patna university admission 2023, जैसा कि हम लोग पहले से ही करवाते आ रहे हैं। तो आप लोग चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को हमारे एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बिहार की किसी भी यूनिवर्सिटी और patna university से रिलेटेड सबसे सही न्यूज हम आपके पास पहुंचाते हैं। ऐसा नहीं है कि हम आपको पर डे एक वीडियो लेकर आ जाते हैं, कुछ भी आकर बक देते हैं। हमारी वीडियो पाँच पाँच छः छः दिन पे एक वीडियो ही आती है, परंतु वो बेहद ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन वाला वीडियो होती है। आज हम लोग बात करेंगे Patna university new apply date का, जो अभी आपका बहुत लोग मैसेज कर रहे हैं कि अप्लाई रुक गया है, स्थगित हो गया है, वो कब से शुरू होने जा रहा है। सबसे पहले हम अपने बारे में बात कर लेते हैं, उससे सारी बातों को आगे सब कुछ डिस्कस करेंगे अच्छे से। मेरा नाम हुआ Krishna Kant Singh, अभी मैं यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ। चार सालों से उन्नीस बाईस मेरा सेशन था, बीएन कॉलेज patna university से मैंने graduation किया है। ब्लॉक टॉपर, ये सब तो बातें हैं बात की। चार सालों से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ patna university के लिए, बीएचयू के लिए, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के लिए। ये हमारा दो व्हाट्सएप नंबर है, हाथ जोड़कर अनुरोध है कृपया करके, बहुत लोग फिर भी नहीं मानते हैं कि हमें व्हाट्सएप करें। ये हमारा कॉलिंग नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर भी। कोई बहुत ही बड़ी इशू हो, बहुत ही बड़ी इशू हो या व्हाट्सएप पे बहुत समय से रिप्लाई नहीं दे रहा, तब इन दोनों नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। यदि आपका भी सपना है, अब तो आपको patna university में एडमिशन लेना ही चाहिए। जो अभी तक सोच रहे थे कि बगल की यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे, उनके लिए बेहद ही एक बैड न्यूज एक तरीके से हम आपको अभी बता देंगे कि कैसे वो गलत है। ये जो न्यू एजुकेशन वाला चार साल वाला आया है, क्या कैसे कुछ है, तो हमारी class चल रही है बहुत तरीके से भी दो टाइम चलती है। एक टू पी एम में class चल रही है और सभी लड़के फिर दोबारा वो दोबारा class चलती है जो आठ दो टाइम में चलती है, आठ पी एम में, टू पी एम में। live class होती है गूगल मीट पे। पाँच सौ प्लस pdf आपको मिलेगा। डेली class के बाद आपको pdf मिलेगा। test series का ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा, चैप्टर वाइज वीडियो मिलता है, सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों का। Previous year question मिलता है, टॉपर्स से बात करवाएंगे। अभी के लिए फीस साढ़े चार सौ रुपया है, कुछ दिनों में ये फी बढ़ जाएगा, ठीक है। हमारा व्हाट्सएप नंबर ये है। एकदम तरीके से class होती है, अच्छे तरीके से। आप हमारा डेमो देखना चाहते हैं, डेमो देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे डेमो देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे दो वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। दो वीडियो class का रिकॉर्डिंग, जब शुरू में ही class लिया था तो दो वीडियो का class रिकॉर्डिंग अपलोड कर चुका हूँ।
अभी की बात करें, अभी हमारी क्लासेस में, अभी हमारी क्लासेस में 109, इसमें बहुत से लोगों को मैंने रिमूव कर दिया है। 109 नहीं थे, 115, 110, 12 के आसपास थे, 112, 13 के, 109 लड़के पढ़ रहे हैं हमारी क्लास में। और लड़कियों वाले ग्रुप में तिरपन लड़कियां, अभी पहले सोचिए तिरपन लड़कियां पढ़ रही है। 110 से 112 लड़के थे, दो तीन लड़के को मैंने रिमूव कर दिया हूं ग्रुप से, इसलिए 109 दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए सेक्शन ए का सारा रिकॉर्डिंग, ग्रुप में बहुत से इन्फॉर्मेशन जाएगा, मैं आपसे बार बार बीच बीच में बहुत से इन्फॉर्मेशन दूंगा। ये क्लास का ग्रुप है, इसी ग्रुप में क्लास का लिंक जाता है और अच्छे से क्लास होता है। सब लड़के जो कभी कुछ नहीं पढ़े थे उनको भी सवाल समझ में आ रहा है। अब बात करते हैं सबसे बड़ी बात की। सबसे बड़ी बात की कि राजभवन से स्नातक चार वर्षीय कोर्स को मंजूरी का फैसला। पहले हम लोगों के समय में graduation कितने, हम लोगों को समझिए, ये समझने से पहले, पहले जो graduation होता था, सबसे पहले बात करते हैं कि पहले graduation जो होता था, पहले जो graduation होता था वो तीन सालों का होता था, थ्री ईयर का होता था। इसमें हम लोग तीन एग्जाम देते थे, पार्ट वन का एग्जाम देते थे, पार्ट टू का एग्जाम देते थे, पार्ट थ्री का एग्जाम देते थे। सभी यूनिवर्सिटी में यही था कि तीन ही एग्जाम देना होता था, part one, part two, part three. इसी तीन एग्जाम को कंडक्ट करवाने में, इसी तीन एग्जाम को कंडक्ट करवाने में मगध यूनिवर्सिटी जैसे यूनिवर्सिटी को इस तीन एग्जाम को कंडक्ट करवाने में पांच साल से छह साल का समय लगता था। पाटलिपुत्रा को चार साल का समय लगता था, मिथिला यूनिवर्सिटी को छह साल का लगता था, भागलपुर यूनिवर्सिटी को पांच साल का समय लगता था। ये मात्र तीन एग्जाम को कंडक्ट करवाने में, तीन सालों का कोर्स होता था, तीन एग्जाम को कंडक्ट करवाने में इतने समय लगते थे। अब क्या हो गया है, अब क्या हो गया है कि अब आपको चार साल का होगा कोर्स, चार साल graduation करेंगे, वो भी चार साल ऐसे के, सबसे बड़ी बात तो तीन से चार हो गया। 800 नंबर graduation का जो होता है, जैसे 500 का 12 होता है, 500 का टेंथ होता है, graduation आपके 800 नंबर का होगा, तो वो 800 नंबर का ही होगा। पर अब चार साल, जैसे इंजीनियरिंग में चार साल होता है, वैसे आप चार सालों तक अब graduation करोगे। तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक तीन के जगह पे आपका चार हो गया। अब इसके साथ चार सालों में ये भी क्या होगा, सेमेस्टर वाइज होगा, मतलब एक साल में, एक साल में आपके दो semester, semester one, semester two, फिर दूसरा साल में थ्री फोर, तीसरा साल में फाइव सिक्स और फिर सेवन एट, मतलब चार सालों में आपके एक साल में दो सेमेस्टर। अब जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं उनको एक साल में दो बार एग्जाम कंडक्ट करवाना पड़ेगा, मतलब चार सालों में आठ बार, यहाँ पे देखिए चार सालों में आठ बार एग्जाम को कंडक्ट करवाना पड़ेगा। जो एग्जाम तीन एग्जाम इनसे कंडक्ट नहीं हो पाता था, तीन सालों में तीन एग्जाम नहीं कंडक्ट होता हो पाता था, अब उनको आठ एग्जाम चार सालों में कंडक्ट करवाना होगा। इससे क्या होगा, इससे सेशन जो चार साल है वह मेरे ख्याल से सात साल लग सकता है, छह साल लग सकता है और कोई रोकने वाला नहीं होगा। graduation में भी पढ़ाई अभी हो नहीं रही है किसी भी यूनिवर्सिटी में, patna university को छोड़कर।
कभी भी किसी भी सेमेस्टर वाइज और सब यूनिवर्सिटी में नहीं हुआ है। पीयू की बात करें तो पीयू में सेमेस्टर वाइज चलता है, वोकेशनल कोर्सेज का बहुत सा क्लास सेमेस्टर वाइज चलता है, ये लोग मैनेज कर लेंगे, patna university मैनेज कर लेगा। बाकी कोई भी यूनिवर्सिटी बिहार की इस चीज को मैनेज अभी तत्काल में नहीं कर पाएगी, ना उसको समझ में आएगा सेमेस्टर वाइज कैसे लेना है। आठ एग्जाम लेना पड़ेगा, आठ एग्जाम को चार सालों में कंडक्ट, तीन एग्जाम इनसे कंडक्ट नहीं हो पाता है, अब आठ एग्जाम कंडक्ट करवाना पड़ेगा। तो अब भी आपके पास एक मौका है कि आप तैयारी patna university की कर ले, क्योंकि patna university के पास पहले से आइडिया है कि कैसे लिया जाता है सेमेस्टर वाइज, बाकी सब यूनिवर्सिटी के पास सेमेस्टर वाइज लेने का आइडिया नहीं है। आ जाइए, पटना विश्वविद्यालय में स्नातक की नामांकन प्रक्रिया स्थगित, अभी फिलहाल के लिए स्थगित हुई है, स्थगित नहीं हुई है, दो चार पांच दिनों के लिए रोकी गई है, ये पेपर वाले को लिखने नहीं आता है, रोकी गई है। पटना विश्वविद्यालय में स्नातक की नामांकन की प्रक्रिया जो शुरू की गई थी उसे तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया गया है। अगले आदेश तक अब किसी का भी आवेदन नहीं लिया जाएगा। तो सर जिसका आवेदन ले लिया गया है तो उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, जब फिर से पोर्टल खुलेगा तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होगी, कुछ भी कर, आप कर दिए, ग्यारह सौ दे दिए, बस हो गया। अब आप निश्चित हो जाइए। हो सके जो अब से अप्लाई करेंगे उनको कुछ प्रॉब्लम हो, पर जो आप अप्लाई कर दिए हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो अप्लाई कर दिए हैं उनको अब कोई काम करने की जरूरत नहीं होगी, उनका अप्लाई हो चुका है। जो आवेदन आए हैं वो यथावत रहेंगे, यथा वैसे ही रहेंगे। बाद में जो सूचना होगी उससे अनुरूप उसका निर्णय लिया जाएगा। Student welfare doctor Anil Prasad ने बताया कि राजभवन के द्वारा स्नातक चार वर्षीय कोर्स को इसी वर्ष से लागू करने का निर्णय के बाद नामांकन प्रक्रिया को तत्काल से स्थगित कर दिया गया है, क्योंकि पीयू की नामांकन प्रक्रिया तीन वर्षीय कोर्स के लिए थी और अब चार वर्षीय स्नातक कोर्स को सत्र दो हजार तेईस सत्ताईस के रूप में लाने की तैयारी की जा रही है। हो सके तो इस बार syllabus चेंज कर दें, एंट्रेंस एग्जाम का pattern एग्जाम का चेंज कर दें या कुछ अलग तरीके से इस बार आपका आवेदन लिया जाए। परंतु पहले भी बोल रहा हूं, जो आवेदन कर दिए हैं उनको कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसा राजभवन के द्वारा कोई निर्देश जारी किया जाएगा वैसे ही विश्वविद्यालय करेगा। बताते चले कि राजभवन के द्वारा चार वर्षीय कोर्स को लागू करने के लिए कमेटी का गठन कर दिया गया है। राज्य के विश्वविद्यालयों में एक जैसा पाठ्यक्रम और एक जैसा नामांकन कैलेंडर भी लागू करने पर विचार चल रहा है। एक जैसा पूरे यूनिवर्सिटी में एक जैसा पाठ्यक्रम रहेगा, एक जैसा कैलेंडर लागू किया पे विचार किया जा रहा है। यही वजह है कि फिलहाल पीयू ने अपनी नामांकन प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर अगली निर्देश का इंतजार करने का निर्णय लिया गया है। सोमवार को इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी जाएगी। सोमवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दीजिए। आज के बारे में कहा गया था पर अभी तक कोई नोटिफिकेशन ऐसा नहीं आया है। कल जो नोटिफिकेशन आया तो उस पर मैं वीडियो बना दूंगा। तो वही बात है कि ये पहले जो graduation तीन सालों में होता था, तीन सालों में आपका graduation होता था, वो अब चार सालों में graduation होगा और आठ एग्जाम अब आपको देने पड़ेंगे। जो पहले तीन एग्जाम देने पड़ते थे अब आठ एग्जाम देने पड़ेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात नहीं है। इसके साथ ही यदि अब भी आप सतर्क नहीं रहेंगे, पढ़ेंगे नहीं patna university में, तो आप चौपट निश्चित तौर पे आठ साल के लिए हो जाए। फिर आप graduation स्तर पे जो भी यूपीएससी, बीपीएससी, बिहार दरोगा, सीजीएल इसके लायक हो सके तो न बचे।
तो अभी भी समय है, आप हमारी class चल रही है, अच्छे तरीके से class चल रही है, हमारे class में आइए, आपको यदि मन है पढ़ सकते हैं, सर से अच्छा से पढ़ते हैं तो प्लीज़ पढ़िए। यहाँ पर सब कुछ की सुविधा है मात्र साढ़े चार सौ रुपया में। मेरा पर्सनल गाइडेंस होगा, मैं एक टीचर नहीं हूँ, मैं एक यूट्यूबर नहीं हूँ। सबसे पहले मैं एक यूट्यूबर नहीं हूँ, ना मैं एक टीचर हूँ, मैं एक आपका मेंटर हूँ। मैं आपको वो चीज़ पढ़ाता हूँ जो आपके एग्जाम में आएंगी, डिट्टो वो syllabus बताता हूँ जो आपके एग्जाम में आएंगी। मैं एक्स्ट्रा आपको कुछ भी पढ़ने का लोड नहीं देता हूँ, ना हम आप, मैं आपको घर पे उतना पढ़ने की सलाह देता हूँ। मैं जितना आपको पढ़ाता हूँ class में, class के बाद आप जाइए उतना रिवीजन कर लीजिए, वो आपके लिए इनफ है। तो यही हमारी class चल रही है। बाकी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे हमें मैसेज कर सकते हैं। कॉल करने की कोशिश ना करें, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो तभी कॉल करें या कॉल करने की कोशिश ना करें। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।